Hi friends, welcome back to my channel. और आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए कटहल की सब्जी की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। तो इसको मैं आलू की तरह ही बॉईल कर लूँगी। तो इसमें सबसे पहले मैं कुकर में नमक और पानी डाल के इसे बॉईल कर लूँगी। जिस तरह से आप आलू को पकाते हैं, बॉईल करते हैं, तो उसी तरह से दो से तीन सीटी इसमें भी हम लगा लेंगे। और जब तक ये बॉईल होता है तो हम कर लेते हैं तड़के की तैयारी। तो सबसे पहले यहाँ पे एक तवे पे मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, तो उसे थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होने तक हम पका लेंगे, जब तक कि वो सुनहरा ना हो जाए। तो अभी मैंने यहाँ पे प्याज को सुनहरा कर लिया है और एक टमाटो लिया है, वो भी मीडियम साइज़ का है। तो इसका हम अभी बारीक पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पे एक बर्तन में मैंने तेल गरम कर लिया है, तो तड़के में मैं डायरेक्ट वही मसाला डाल दूँगी पिसा हुआ, और इसे अच्छे से हम पका लेंगे। और इस सब्ज़ी में तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो अभी ये मसाला अच्छे से पका लेंगे हम। जब तक कि हमारा मसाला तैयार होता है तो एक साइड में वो बीजे भी बॉईल हो जाते हैं और ठंडे भी हो जाएंगे तब तक। तो अभी मैंने डाल दी है लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच, थोड़ी सी हल्दी, और इन सब मसालों को अच्छे से पका लेंगे जब तक कि मसाला अच्छे से पक ना जाए। और ये देखिए अभी मैंने इसे बॉईल कर लिया है, मैं आपको बता देती हूँ। तो ये देखिए बॉईल करने के बाद इस तरह से दिखते हैं ये, ये देखिए। और अभी मैं आपको अभी छिलके भी बता दूँगी एक। और इसे ऊपर से ऐसे जैसे आलू छिलते हैं उसी तरह से इसे भी छिलना होता है। ये देखिए इस तरह से इसके छिलके निकल आते हैं, ये देखिए। तो अभी मैं पूरे छील लूँगी। और अभी मैं मसाले डाल रही हूँ, तो ये है गरम मसाला, और मैंने नमक भी डाल दिया है थोड़ा सा। तो अभी ये मसाले अच्छे से पका लेंगे। और ये देखिए मैंने पूरे छील लिए हैं और इसे भी ऐड कर लेंगे और अच्छे से पका लेंगे। और मीडियम स्लो फ्लेम पे ही इसे अच्छे से पकाना है मसालों में, जैसे हम बाकी की सब्जियां बनाते हैं बस उसी तरह इसे भी बनाना है। बस ज़्यादा से ज़्यादा इसे 10 मिनट में सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो जाएंगी ये।
ये देखिए, मसाले अच्छे से, मसालों में अच्छे से पक चुका है ये। तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी पानी। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। तो इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं करूँगी मैं, सिर्फ ये आधा ग्लास इतना पानी मैंने डाला है। और इसे अभी अच्छे से मिक्स करके ऐसे पका लेंगे। देखिए जब ये पक जाएंगे और थोड़ी ठंडी होने को आती है तो इसकी ग्रेवी भी थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। तो बस अभी ये पाँच मिनट में रेडी हो जाएंगे। ये देखिए ऑयल अलग से छूटने लगा है। और अभी मैं डाल दूँगी इसमें हरा धनिया। हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। तो मैं अभी कर लेती हूँ इसे प्लेट में सर्व। और ऊपर से थोड़ा सा डाल दूँगी हरा धनिया। ये देखिए देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और बिल्कुल आलू की तरह ही इसकी सब्ज़ी बनती है। तो आप इसे ज़रूर बना के देखिए। और आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।